इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई हैं। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। यह हमारी आंत में भोजन के सरल ग्लूकोज, यानि की शरकरा में तूटने को धीमा करने में मदद करता है, जिससे भोजन के बाद रक्ट शरकरा के स्तर में वृध्धी कम हो जाती है. यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरेक्ट ग्लूकोज को बाहर निकालने में भी मदद करता है. रक्ट शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है. यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं, तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे, कि गुर्दे की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं. अगर आपको टाइब दो मधुमे है और पहले से ही हिर्दे रोग है तो जोरील एमवी एक बटाशून ने तीन टैबलेट एसार हिर्दे रोग से मरने के जोखिम को कम करेगा. उचिताहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी. आपको इसका उप्योग तब तक करते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया है क्योंकि यह आपके भविश्य के स्वास्थी की रक्षा कर रहा है. इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें. इसे पूरा निगल लें. इसे चबाएं, कुछले या तोड़े नहीं. जोरी लेमवी एक बटाशून्य तीन टैबलेट एसर को खाली पेट लेना है. जोरी लेमवी एक बटाशून्य तीन टैबलेट एसर तीन एंटिडाबिटिक दवाओं का मिश्रण है. जब एकल या दोहरी चिकित सा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्ट शरकरा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिंत अंत्रों द्वारा काम करते हैं. ग्लिमेपाइराइड एक सलफ़नीलूरिया है जो रक्ट शरकरा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है. मेटफॉमिन एक बिगवानाइड है जो लीव में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है. आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समविदनशीलता को बढ़ाता है. वो ग्लिबो से एक अलफा ग्लूकोसिडस अवरोधक है जो जटल शरकरा को ग्लूकोज जैसे सरल शरकरा में तूटने से रोकता है. यह भुजन के बाद रक्त शरकरा के स्तर को बहुत उच्छ स्तर तक बढ़ने से रोकता है. वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ल जानिवाद.